Hello and welcome you all on my channel route to physical education. और देखिए, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आपका NSNIS का फाइनल एडमिशन सर्कुलर लॉन्च हुआ है और इसमें हमारे जो 2020-21 के पूरे सेशन के बारे में डिस्क्राइब किया गया है, कैसे आपके online application form होंगे, लास्ट डेट कब होगी। साथ में ही हम बात करेंगे eligibility क्राइटेरिया की, प्रोसीजर क्या रहेगा, सीटें कितनी रहेंगी और सीटों के साथ साथ हम बात करेंगे किस किस को प्रेफरेंस मिलेगी, डायरेक्ट एडमिशन कैसे होगा और जो इनडायरेक्ट एडमिशन के थ्रू जाएंगे तो उसमें ए बी सी क्या कैटेगरी बनाई है और सब तीनों कैटेगरी के लिए क्या-क्या मार्क्स आपके दे रखे हैं। बाकी जो online application होगा, ऑनलाइन जो टेस्ट होगा उसके लिए क्या-क्या इन्होंने syllabus रखा है, उस syllabus को डिस्कस करेंगे। साथ में हम जानेंगे जिन्होंने बी पी एड या एम पी एड किया है या एम फिल किया है उनको कितने मार्क्स मिलेंगे, मेडलिस्ट के क्या-क्या मार्क्स होंगे और syllabus को पूरा डिस्कस करके लास्ट में हम बात करेंगे फिजिकल फिटनेस टेस्ट की। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो लोग चैनल पे नए हैं वो Route to Physical Education को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो अवेलेबल हैं तो आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं मेरे social media, अ, प्लेटफॉर्म पे तो आप जाके फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और मुझे यहाँ पर ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। आप टेलीग्राम पे जाके इसकी, अ, pdf प्राप्त कर सकते हैं। मेरे Telegram चैनल पे जाके आप बस डायरेक्ट सर्च करें मोनू मधुकर, आपको चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर वेरियस PDFs जो भी मैं बनाता हूँ वीडियो सबकी वहाँ पर ऑलरेडी अवेलेबल करवा देता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दो तीन बातें यहाँ पर सबसे ज़्यादा गौर करने वाली है। एक ये कि आपकी online application form start कब से होगी, तो ये आपकी 10 तारीख से स्टार्ट होगी। तो आज से लगभग 7 दिन बाद आपके online application form open हो जाएंगे और लास्ट डेट रहेगी आपकी 9 तारीख तक। तो मतलब लगभग आपका एक महीना आपके आप भर सकेंगे फॉर्म। तो मेरे हिसाब से आप जल्दी से ही फॉर्म भर देना और फॉर्म की डेट को ध्यान रखना। बाकी ये हेल्पलाइन नंबर है, वेबसाइट है आपकी W W W dot N S N I S dot O R G, तो इस पे जाके आप चेक कर सकते हैं। बाकी ईमेल आईडी है ये, तो इस पे आप मेल भेज सकते हैं कोई भी। साथ में ही अगर हम बात करें कि मेन यहाँ पर मुद्दा क्या है, तो मुद्दा ये है कि एडमिशन प्रोसीजर क्या-क्या रहेगा। तो प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं उनको सबसे पहले तो आपका लास्ट डेट से पहले online form भरना पड़ेगा। तो online form भरना ज़रूरी है और सभी, अ, के पास डॉक्यूमेंट्स होना ज़रूरी है। जितने भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स, जैसे 12वीं की मार्कशीट होगी या फिर आपका जो भी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है वो सब चीज़, या भी आपकी जो भी डिग्री है उसको कलेक्ट कर लें अभी कहीं से भी, अगर ढूंढ ढांड के उसको अपने पास रख लें। उसके साथ में ही ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपके at the time of joining आपके पास होने चाहिए। तो इसके साथ में ही अगर हम बात करें कि तो ये जो लास्ट वाला पॉइंट ये कह रहा है कि जैसे मैंने आप सभी को आ, बताता हूँ कि ये देखिए, ये आपके चार सेंटर हैं, ठीक है, पटियाला, बेंगलोर, कोलकाता और आपका त्रिवेंद्रपुरम। तो आपको प्रेफरेंस देनी है अपनी कि मुझे भाई पटियाला मेरे घर के पास है तो मैं पटियाला में ज्वाइन पहले करना चाहूँगा, सेकंड टाइम पे मैं कोलकाता को प्रेफरेंस दूंगा क्योंकि वहाँ का एनवायरनमेंट अच्छा है, या फिर मैं अपने त्रिवेंद्रपुरम को प्रेफरेंस दूंगा, मुझे केरला घूमना पसंद है, या फिर आप यूँ कहें कि मैं बेंगलोर जाऊँगा, ठीक है। तो अपनी प्रेफरेंस देनी है कोई भी, ठीक है। और एडमिशन आपका मेरिट बेस पे होगा, आपने प्रेफरेंस दे दी पटियाला, लेकिन अगर आपके नंबर कम आए तो आपको जिस सेंटर में सीट खाली होगी वहाँ पर आपको सीट दी जाएगी। सीटें आपकी जो तिरुवनंतपुरम में है उसमें आपकी बेसिकली मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि 25 सीटें हैं, इसमें वाटर स्पोर्ट्स मेनली है आपका, बस वाटर स्पोर्ट्स के अलावा और कोई यहाँ पर इसमें 25 सीटें हैं। रोइंग, कैनोइंग, कयाकिंग, ठीक है, ये आपकी कैनोइंग और कयाकिंग और आपका रोइंग, ये चारों हैं इसमें मतलब। और अगर हम बात करें कोलकाता की, तो कोलकाता में फाइनलाइज सीट ये हुई है आपकी, एथलेटिक्स में 25, आर्चरी में 30, जिम्नास्टिक में 20 और फुटबॉल में 50 सीटें। साथ में ही बेंगलोर और पटियाला में यहाँ पर ज़्यादा सीटें हैं और लगभग योगा को छोड़ के और बाकी सारे गेमों में यहाँ पर सीटें आपकी अवेलेबल हैं। तो सबसे ज़्यादा सीटें पटियाला में हैं, आप अपनी पॉज करके सीटें देख सकते हैं और इसकी PDF Telegram channel से ले सकते हैं। सबसे पहली बात करें तो जो भी लोग डिप्लोमा करना चाहते हैं तो उनके लिए अलग-अलग कैटेगरी इन्होंने बांटी है। सबसे पहली ए वन कैटेगरी है। ए वन कैटेगरी में इन्होंने डायरेक्ट एडमिशन जो एमिनेंट प्लेयर जिन्होंने हमारे देश को पूरा देश का नाम पूरे विश्व में रोशन किया है और जिन्होंने भी ओलंपिक में या फिर हमारे को वेरियस जैसे सीनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में और जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता एशियन या कॉमनवेल्थ गेम्स में, तो जिन्होंने हमारे देश का झंडा रोशन किया है पूरे वर्ल्ड में, तो उनके लिए ये डायरेक्ट एडमिशन की बहुत अच्छी स्कीम इस बार किरण रिजिजू सर हमारे, जिनको मैं दिल से तहे दिल से थैंक यू करना चाहूँगा इसके लिए, ताकि स्पोर्ट्स कैसे आगे बढ़ेगा। जब तक स्पोर्ट्समैन को मौका नहीं मिलेगा, जो अच्छे प्लेयर हैं तो उनको मौका नहीं मिलेगा तो कैसे देश आगे बढ़ेगा। तो साथ में ही बात करेंगे कि आपके पास ड्यूरिंग द, मतलब आपके पास क्या होना चाहिए कैटेगरी अगर हम बात करें तो ये जितने भी हमारे पॉइंट्स हैं ये ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखे हैं, फिर भी मैं आपके लिए बता देता हूँ कि ये जो फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी ओलंपिक में जो रिप्रेजेंट कर रखा है जिन्होंने देश को, उसको फर्स्ट प्रेफरेंस है। साथ में ही आपके अगर आपने कोई मेडल जीता है सीनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में और अगर आपने गोल्ड मेडल जीता है एशियन गेम्स या फिर कॉमनवेल्थ गेम्स में, तो ये तीनों आपके ए कैटेगरी में है, ए वन कैटेगरी में है। तो इसके हिसाब से ही आपके प्रेफरेंस दी जाएगी। और प्रेफरेंस की आप कैसे, फर्स्ट प्रेफरेंस किसको जाएगी अगर किसी का मेडल है तो, सेकंड मेडल है ओलंपिक्स में, सेकंड प्रेफरेंस अगर आपका मेडल है वर्ल्ड चैंपियनशिप में, थर्ड आपका है अगर आपका पार्टिसिपेशन है ओलंपिक्स में, फोर्थ प्रेफरेंस है आपकी अगर आपका गोल्ड मेडल है एशियन गेम्स या फिर कॉमनवेल्थ गेम्स में। तो ये है आपकी first second third fourth preference आपकी दे रखी है। और ये ऑलरेडी मैंने डिस्कस करा था कि अगर दोनों टाई हो गए, दोनों के सेम मार्क्स हैं, इसके भी 20 मार्क्स, इसके भी 20 मार्क्स, इन्होंने भी सेम मेडल और सेम टूर्नामेंट खेले हैं, तो प्रेफरेंस किसको दी जाएगी? तो प्रेफरेंस उसको दी जाएगी जो उम्र में बड़ा होगा। तो जैसे कोई 21 साल का है, कोई 20 साल का है, तो 21 साल वाले को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो ये चीज़ है। और बाकी ये कह रहे हैं कि अगर किसी एक स्पोर्ट्स में वैकेंसी फुल नहीं हो पाती है, जैसे 50 वैकेंसी आपके फुटबॉल में है और ये फिल नहीं हो पाती है और 40 ही कैंडिडेट आ पाते हैं, तो वो वैकेंसी ट्रांसफ़र हो जाएगी किसी और फील्ड में। जैसे जूडो में 30 वैकेंसी हैं, तो 30 की जगह अगर वहाँ पर 40 लोग आए हैं, ठीक है, तो वो 10 वैकेंसी वहाँ पर भी ट्रांसफ़र हो सकती है। तो ये यही कहना चाह रहे हैं कि वो सब डिपेंड करता है साई के ऊपर, ठीक है, और इनके सेंटर के ऊपर और बाकी इनके प्रेसिडेंट के ऊपर। तो देखिए बारहवीं सभी को पास होना पड़ेगा, ये नहीं है कि आप ओलंपिक प्लेयर हैं तो बारहवीं पास नहीं करेंगे। देखिए ट्वेल्थ यहाँ पर मैंडेटरी दे रखा है। और सेकंड अगर हम बात करें कैटेगरी टू की, मतलब ए टू की, ए टू में भी आपका टेन प्लस टू, ठीक है, साथ में ही आप इंटरनेशनल प्लेयर्स के लिए ये कैटेगरी ए है, लेकिन ये आपका ए टू है, वो ए वन थी जो हमने अभी डिस्कस करी। तो इसमें आपकी ये फॉलोइंग जितनी भी आपने पार्टिसिपेशन करा है इन कंपटीशन में, तो आप एलिजिबल है कैटेगरी मतलब ए टू के लिए। और कैटेगरी बी की बात करें तो कैटेगरी बी में वो सब लोग आते हैं जिन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कर रखी है, साथ में ही अगर उनके पास कोई इंटरनेशनल सर्टिफिकेट है, ठीक है, या फिर उनके पास खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का है या खेलो इंडिया आ, मतलब ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का सर्टिफिकेट है, या फिर अगर उनके पास टू टाइम पार्टिसिपेशन इन इसमें अगर वो दो बार, ये अगर एक बार खेले हैं, मतलब अगर मैं सिंपल भाषा में आपको समझाना चाहूँ तो ये कहता हूँ कि सीनियर नेशनल एक बार खेला हो, खेलो इंडिया एक बार खेला हो, या ऑल इंडिया एक बार खेला हो, लेकिन अगर इनके अलावा आपने खेला हो जूनियर नेशनल दो बार होना चाहिए, ठीक है, ये दे रखा है टू टाइम्स, जूनियर नेशनल दो बार होना चाहिए, इंटर सर्विस जो आपका इंटर रेलवे चैंपियनशिप होता है या फिर ऑल इंडिया पुलिस गेम्स होता है, ये आपका दो बार हो, या खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो अभी गुवाहाटी में हुआ था, या खेलो इंडिया स्कूल गेम्स, ये आपका दो बार हो। तो अगर आपने पार्टिसिपेट किया इन एक दो तीन participation of any of following, तो ये आपका एक बार चल जाएगा, ठीक है। और इसमें आपका क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए। साथ में ही अगर हम बात करें और अगर हम बात करें कैटेगरी सी की, तो कैटेगरी बी के बाद अब कैटेगरी सी का नंबर आता है, जिसमें आपके for the north east candidates, आपको पता होगा नॉर्थ ईस्ट से जितने भी हमारे आसाम, अरुणाचल, त्रिपुरा, मेघालय और आपका मणिपुर, मिजोरम, ठीक है, ये आपके नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं। तो इसके कैंडिडेट्स के लिए इन्होंने बहुत अच्छी एक, मतलब एक नॉर्थ ईस्ट गेम्स ऑलरेडी यहाँ पर अवेलेबल मतलब होते हैं नॉर्थ ईस्ट गेम, जो ये ही आपके सात स्टेट होते हैं, इनके बीच में ही आपस में ये ऑर्गेनाइज करवाते हैं। नॉर्थ ईस्ट गेम्स बोलते हैं इनको, बहुत बड़ा फेस्टिवल टाइप एक सेलिब्रेट करते हैं। अगर आपका मेडल है उस नॉर्थ ईस्ट गेम्स में, ठीक है, तो मेडल है तो एक बार चल जाएगा, लेकिन पार्टिसिपेशन है तो दो बार पार्टिसिपेट होना चाहिए उसमें। और जितने भी बी के या फिर आपका जो बी का क्राइटेरिया है वो फुलफिल होना चाहिए, मतलब कि आपके ये जो बी के क्राइटेरिया है इसमें से कुछ ना कुछ आपका फुलफिल होना चाहिए, ये सब तो भी आप एलिजिबल हैं मतलब क्राइटेरिया सी के लिए। एज क्राइटेरिया की बात हमने ऑलरेडी वीडियो में कर रखी है, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं कि एज 21 से 35 तक आपका, ठीक है, ये आपका एज लिमिट है इनके लिए। लेकिन आपको अगर 35 साल से ऊपर है तो 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा किन के लिए, जो लोग ओलंपिक में खेले हैं, पार्टिसिपेट करा है, जो ये जिन्होंने मतलब आपका एशियन चैंपियन, मतलब जितने भी आपके इंटरनेशनल प्लेयर हैं ऑलमोस्ट सबको दिया जाएगा, ठीक है, मेजर जो भी आपके कॉम्पिटिशन्स हैं उनके लिए। बाकी S C, S T, O B C के लिए, और अगर आप एक्स सर्विसमैन रहे हैं आर्मी में तो उनके लिए भी 5 साल का आपका रिलैक्सेशन मिलेगा। साथ में ही अगर हम बात करें मार्क्स कैसे कैसे डिसाइड होंगे, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर आपके 10 मार्क्स हैं, स्पोर्ट्स अचीवमेंट में आपके 20 मार्क्स हैं, वर्चुअल इंटरव्यू में आपके 10 मार्क्स हैं। ये आपके मार्क्स तीनों के मैंडेटरी, ठीक है। अब बात करते हैं ऑनलाइन की। ऑनलाइन ये चारों आ, मतलब 6 टेस्ट होंगे आपके, और इनको मिला के आपके बन रहे हैं 60 मार्क्स। तो टोटल मिला के आपके हो रहे हैं 100 मार्क्स, जिसमें से ऑलरेडी हमने बात कर ली कि 40 मार्क्स कैसे, 10 मार्क्स आपके। अब बात बात करेंगे कौन कौन सी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या क्या होनी चाहिए, तो उस पर आपके कितने कितने मार्क्स होंगे। जैसे बी पी एड के अलग हैं, एम पी एड के अलग हैं, एम पी एच डी के अलग हैं मार्क्स, तो वो क्वालिफिकेशन मार्क्स हैं, मतलब एजुकेशन क्वालि एजुकेशन मार्क्स हैं। तो स्पेशलाइजेशन थ्योरी के आपके 25 मार्क्स, फिर आपके जनरल नॉलेज के लिए 10 मार्क्स का, 10 मार्क्स का आएगा टेस्ट में से। अब मैं बात करूंगा आगे syllabus में, और लैंग्वेज कम्युनिकेशन में एमसीक्यू, ठीक है, और बेसिक कंप्यूटर, ये इसी साल ऐड हुआ है लैंग्वेज वाला और आपका बेसिक कंप्यूटर वाला, ठीक है, और बाकी ये सारे तो थे ऑलरेडी। तो टोटल मिला के आपका 100 मार्क्स है, इसी में से कट ऑफ आएगी।
तो अब बात करते हैं आगे कैसे कैसे क्या है। तो एजुकेशन की अगर हम बात करें तो मैंने जो ऊपर डिस्कस किया दस नंबर वो ये हैं। इसमें से अगर आपने बी पी एड किया है एजुकेशन में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास बी पी एड है तो आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। अगर आपके पास एम पी एड है तो आपके पास पाँच नंबर हैं, ठीक है। एम फिल या पी एच डी है Physical Education में तो आपके दस नंबर है, तो ये मैक्सिमम आप दस नंबर ले सकते हो, ठीक है। तो इसलिए ये कह रहे थे अब ये दस में से आपके कितने हो जाएंगे, अगर आपने बी पी एड किया तो तीन जुड़ गए, एम पी एड किया है तो पाँच जुड़ गए, ठीक है। तो ये ऐसे है। और इसमें कह रहा है कि only the highest education qualification will be consider for the marks. ऐसा नहीं है कि आपने बी पी एड किया तो तीन भी मिल जाएंगे प्लस आपके एम पी एड किया तो पाँच, क्योंकि मैक्सिमम ही पाँच है। तो अगर पी जिसने पी एच डी की है तो उसके तो पंद्रह होने चाहिए, क्योंकि उसने बी पी एड भी की होगी, एम पी एड भी की होगी, फिर ही तो पी एच डी कर रहा है। तो ऐसा नहीं है, आपके पास जो हाईएस्ट डिग्री है उसके मार्क्स यहाँ पर कंसीडर करे जाएंगे, ये बोल रहे हैं डायरेक्ट ही। साथ में अगर हम बात करें कि अगर आपने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया है या फिर आपने जीता है कोई मेडल सीनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में, या फिर जीता है गोल्ड मेडल एशियन या फिर कॉमनवेल्थ गेम्स में, तो आपको मिलेंगे बीस मार्क्स। और इसी के साथ अगर हम सिल्वर और ये जितने भी मेडल है आप ये एक बार पॉज करके पढ़ लेना तो आपको ये पंद्रह मार्क्स मिलेंगे। ये पंद्रह मार्क्स आपके इन कैटेगरी में है, इतनी अगर आपने चैंपियनशिप खेल रखी है। साथ में ही अगर दस मार्क्स किस में मिलेंगे, दस मार्क्स के अंडर में आपके यूथ ओलंपिक गेम्स और ये वर्ल्ड पुलिस गेम जितने भी इंटरनेशनल मेजर सीनियर चैम्प सीनियर में अगर आपका मेडल है, ठीक है, सीनियर नेशनल में या फिर नेशनल गेम्स में मेडल है तो भी आपके दस मार्क्स। बाकी ये आपके पाँच मार्क्स के हैं, ये खेलो इंडिया वगैरह, स्कूल यूथ यूनिवर्सिटी, ये खेलो इंडिया तीनों ही इनके पाँच हैं। और आपने कोई भी मेडल जीता ऑल इंडिया में तब भी आपके पाँच हैं, ठीक है। साथ में अगर हम syllabus की बात करें, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत से लोग इसी के लिए रुके होंगे, तो इसको हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, इसके बारे में वीडियो भी बनाएंगे, लेकिन अभी हम थोड़ा ब्रीफली समझ लेते हैं इस चीज़ को। तो स्पेशलाइजेशन थ्योरी, इसका मतलब कि आप अगर जिस गेम से दे रहे हैं उसकी थ्योरी की नॉलेज होनी चाहिए आपको, और उसकी जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है, जैसे कि जूडो में बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है, हजमे मते मतलब स्टॉप, और हजमे का मतलब होता है स्टार्ट, मते का मतलब होता है मतलब रुक जाओ, स्टॉप, ठीक है। तो बाकी एब्रीवेशन, टेक्निकल रूल्स, जितने भी आपके टेक्निकल रूल्स हैं आपको पता होने चाहिए। अगर आप हॉकी में हो तो आपका जितने भी रूल्स हैं तो सारे पता होने चाहिए। बाकी अगर स्पेसिफिकेशन ऑफ प्ले फील्ड, तो मतलब आपको पता होना चाहिए कि भाई जैसे नाइन इंटू नाइन का आपका वॉलीबॉल का कोर्ट है, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए अपने गेम के बारे में, ठीक है, कि मेरा कोर्ट का साइज़, डायमेंशन क्या है, एरिना कितना है, इक्विपमेंट क्या क्या यूज़ होता है, उसका स्पेसिफिक नाम क्या है। जैसे आपके बॉक्सर को प्यूगिलिस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, कंपटीशन फॉर्मेट कैसे कैसे होता है, इसके बारे में डिस्कस हम ऑलरेडी करेंगे और बहुत अच्छी वीडियो बनाएंगे इसके बारे में, तो चैनल के साथ जुड़े रहना। साथ में अगर हम बात करें जनरल नॉलेज की, तो आपको स्पोर्ट्स करंट अफेयर्स, मतलब नॉर्मल करंट अफेयर्स क्या क्या चल रहा है देश में, कोविड नाइन्टीन के बारे में, ठीक है, और ऐसा कौन सा ऐप है अभी, जैसे आरोग्य सेतु ऐप है, बाकी कौन सा अभी आ, कोई भी जो भी आपने स्कीम देखी होगी, ठीक है, कितने लाख का पैकेज अभी अनाउंस करा है, ये सब आपके करंट अफेयर्स में आते हैं। बेसिक स्पोर्ट्स अवेयरनेस में आपके आते हैं कि कोई सा टूर्नामेंट जो अभी आपको पता है अंडर सेवनटीन का आपका वुमेन्स का इंडिया में होने वाला था, तो वो आपको पता होना चाहिए। बाकी जो अभी ओलंपिक्स हुए हैं पोस्टपोन, वो कितनी डेट को होंगे, या फिर इंटरनेशनल लेवल की आपको नॉलेज होनी चाहिए। अवार्ड्स आपके देखिए, ध्यानचंद अवार्ड हो गए आपके, कब स्टार्ट हुए थे, 2002 में आपका ध्यानचंद अवार्ड स्टार्ट हुआ था, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। बाकी आपके अर्जुन अवार्ड हो गए, ठीक है, फिर आपका द्रोणाचार्य अवार्ड हो गए। रूरल स्पोर्ट्स और इसमें कंट्री में कौन कौन सी स्कीम चलाई गई है, जैसे आप सभी को पता होगा पाइका एक बहुत अच्छी स्कीम थी, उसके बाद खेलो इंडिया भी स्कीम आई है, तो इन सब स्कीमों के बारे में पता होना चाहिए। लॉजिकल रीजनिंग के बारे में पता होना चाहिए। न्यूमेरिकल है, कोई आदमी यहाँ गया डायरेक्शन नॉर्थ में, उसने बीस कदम चले, फिर उसके बाद में वो वेस्ट चला, फिर दस कदम वेस्ट चला, दस दस कदम के बाद में वो फिर साउथ चला दस कदम, और फिर वो पहुँच गया ईस्ट की तरफ बीस कदम, तो वो कहाँ पहुँच गया, उसका पॉइंट कितना है अपने जो उसका एग्जैक्ट पॉइंट था। तो ये एक मैंने एग्जांपल दिया आपका, ठीक है। और साथ में आपको जितने भी रीजनिंग पैटर्न है ये सब, इसके लिए रीजनिंग की कोई बुक देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग आनी चाहिए। आपको जैसे रास्ते में कोई चैन मिली, उस चैन को आप क्या करेंगे, तो चार ऑप्शन दे रखे होंगे, आप बगल में जो कोई पर्सन जा रहा है उसको दे देंगे, पुलिस स्टेशन देंगे, या फिर आप स्कूल जा रहे हैं स्कूल के प्रिंसिपल को दे देंगे, या फिर आप जेब में रख लेंगे। तो ये चार ऑप्शन में अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत है कि भाई मैं पुलिस थाने में दे दूंगा उसको, ठीक है। तो ये सब मैं एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, बाकी इसकी डिटेल वीडियो लाएंगे हम। लैंग्वेज की जैसे हम बात करें तो ग्रामर में आपकी कॉम्प्रिहेंशन हो गया, अनसीन पैसेज वगैरह, ये सब इसके बारे में बेसिक प्रैक्टिस कर लेना। और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज, तो इसकी कोई भी वीडियो आप डिटेल देख सकते हैं, उसमें आपको बता देंगे बेसिक। बाकी मैं तो वीडियो बनाऊंगा ही खैर। साथ में ही अगर हम बात करें फिजिकल फिटनेस टेस्ट की, तो ये जितने भी आपके फिजिकल फिटनेस टेस्ट हैं ये क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये अगर आप तीस साल से नीचे हैं अगर आप देखिए इसमें दे रखा है, अगर if you are below thirty तो आपको ये टाइमिंग लानी पड़ेगी और इतना आपको परफॉर्मेंस देना पड़ेगा तो आप क्वालिफाई हैं। ऐसे ही अगर आपकी तीस से ऊपर है तो इतनी आपकी मेल के लिए और फीमेल के लिए दोनों के लिए दे रखा है। पॉज करके वीडियो को पढ़ लेना अच्छे से। साथ में अगर हम बात करें इम्पोर्टेंट, बाकी ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आप देख सकते हैं एक बार कि online application form भरते वक्त आप अपना ध्यान से भरें और जितने भी नाम है करेक्ट स्पेलिंग सब कुछ इजीली अच्छे से देख के और कोई फेक नॉलेज या फिर फेक सर्टिफिकेट ना प्रोवाइड करें। साथ में ही अपना ओरिजिनल सर्टिफिकेट अगर है तो वो दिखाएं। अगर आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट या डाइवोर्स सर्टिफिकेट है तो उसको अपने उसमें लगा सकते हैं। साथ में ही मेरिट लिस्ट आपकी इसमें होगी। वर्चुअल इंटरव्यू जो आपका होगा वो आपका ऑनलाइन वेबिनार के थ्रू होगा, तो ये सब आप देख सकते हैं। और जो मेरिट लिस्ट होगी वो आपकी W W W dot N S N I S dot O R G पे, मतलब ऑर्गेनाइजेशन पे आपकी लॉन्च होगी, तो उसको देख लेना। साथ में एक मतलब ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं जो भी ये कहना चाह रहे हैं। और बाकी अगर आप गलत पाए गए किसी चीज़ में, अगर आपने कोई गड़बड़ करी है तो वो इशू मतलब आपको निकाल सकते हैं N S I N I S वाले, तो ये पूरी अथॉरिटी है इनके ऊपर। तो इसकी pdf मैं प्रोवाइड करा दूंगा Telegram चैनल पे, अभी जाके ले लेना इसको। तो वीडियो को एंड करते हैं इसी के साथ में, बने रहिए, तैयारी करते रहिए। See you in another video.